हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे जो कि KVS के लिए TEACHING APTITUDE के क्वेश्चंस हैं और यह जो है communication पार्ट से है, ठीक है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है, some objects can be taught very efficiently. कुछ सब्जेक्ट जो है, कुछ जो ऑब्जेक्टिव है हमारे टीचिंग के, वो जो है बहुत ही अच्छी तरीके से एफिशिएंटली प्राप्त किए जा सकते हैं टेलीविज़न टीचिंग के माध्यम से। क्यों? क्योंकि टेलीविज़न टीचिंग में क्या खास होता है, teacher also can learn new things, concept through this medium. Teacher जो है इसके माध्यम से अच्छे अच्छे चीज़ सीख सकते हैं, कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं। Those senses, experiences and experiment that are shown on the television can not be arrange in school. तो यहाँ पे कह रहा है कि जो जिस तरह के सीन और एक्सपीरियंस और एक्सपेरिमेंट जो है जो टेलीविज़न पे क्रिएट हो सकते हैं वो जो है can not be arrange in school, ये ऐसा स्कूल में नहीं हो सकता। तो ये ऑप्शन हमारा सही है कि बहुत सारे जो ऑब्जेक्टिव होते हैं उन्हें जो है हम इसे इफ़िशिएंटली प्राप्त कर सकते हैं टेलीविज़न के टीचिंग के माध्यम से, क्योंकि उसमें जिस तरह के सीन, एक्सपीरियंस और एक्सपेरिमेंट होते हैं क्रिएट कर सकते हैं टेलीविज़न में, उस तरह से चीज़ें हम स्कूल में अरेंज नहीं कर सकते। ये भी ठीक है, टीचर भी बहुत कुछ सीखते हैं टेलीविज़न से, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा सही जो है बी वाला हो जाएगा। डिसिप्लिन भी वेल मेंटेन्ड। टेलीविज़न टीचिंग में ये बोल रहा है कि जो बच्चे होते हैं पूरी तरह से डिसिप्लिन में रह के पूरा फोकस रहते हैं, तो ये तो ठीक है, लेकिन ज़्यादा सही जो है ये है, ठीक है। Teachers of such subject are rare, ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे जो है बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा है द टीचर मस्ट, एक टीचर के पास क्या गुण होना चाहिए? बी ए फिलासफर, उसे एक फिलासफर होना चाहिए, या फिर उसे अपने बच्चों के ग्रोथ के बारे में सोचना चाहिए, या फिर वो इम्प्रेसिव और इफ़ेक्टिव ड्रेस पहने, या फिर उसकी पर्सनालिटी इफ़ेक्टिव हो। तो यहाँ पे हमारा होगा कि think about the growth of his children. जो टीचर अपने बच्चों के ग्रोथ के बारे में सोचता है, ठीक है, वही सबसे अच्छा टीचर होता है और उसके अंदर ये गुण होना ही चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है 50 नंबर का, फॉर बिल्डिंग द करिकुलम। जैसे जो पाठ्यक्रम होता है स्कूलों में, हर एक क्लास का अलग-अलग पाठ्यक्रम होता है, तो इसमें से which one of the following, तो जो पाठ्यक्रम है उसमें कौन सी चीज़ को सबसे ज़्यादा एम्फेसिस होना चाहिए, सबसे ज़्यादा फोकस किस पे होना चाहिए, किस पे जोर देना चाहिए, स्टडी मटेरियल पे, ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन पे, टीचिंग मेथड पे। अब स्टडी मटेरियल जो है कि जो बुक्स हम प्रोवाइड करते हैं बच्चों को क्लासेस में, वो स्टडी मटेरियल हो गया। ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन हो गया कि पूरा जो पाठ्यक्रम है हमारा, हर एक सब्जेक्ट को और हर एक एक्टिविटी को मिला के उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, उस तरह के एजुकेशन का ऑब्जेक्टिव क्या है। The teaching method, teaching method है, या फिर The environment of the student या फिर स्टूडेंट का एनवायरनमेंट। तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव है एजुकेशन का, वही जो है कि मैक्सिमम एम्फेसिस होना चाहिए। जो हमारा करिकुलम है, ठीक है, उस पे, उसमें सबसे ज़्यादा फोकस ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन पे होना चाहिए। हमारा करिकुलम ऐसा होना चाहिए जो एजुकेशन के ऑब्जेक्टिव को पूरा करे। जैसे कि एजुकेशन का ऑब्जेक्टिव होता है कि all round development of the student, जैसे कि फिजिकल, मेंटल और इमोशनल लेवल पे, सोशल लेवल पे, बिहेवियर के लेवल पे, हर लेवल पे जो है डेवलपमेंट होना चाहिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, हो गया है, तो यहाँ पे हमने बताया था आपको कि ऑब्जेक्टिव ऑफ एजुकेशन पे एम्फेसिस होना चाहिए ज़्यादा, ठीक है। नेक्स्ट जो 51 है वो है you are teaching in class, आप क्लास में पढ़ा रहे हैं, a humorous episode appear in the lesson, और एक बहुत ही अच्छा एपिसोड होता है लेसन के बीच में। All the student start laughing, सभी बच्चे हंसते हैं। You would, what would you do, आप ऐसी स्थिति में क्या करेंगे? You would not pay any attention to this act of the students, आप जो है इस एक्ट पे जो स्टूडेंट का है उस पर कोई फोकस, कोई ध्यान नहीं देंगे। You would deem the act of laughing by student as an act of indiscipline and punish them, आप जो है हंसने को एक, उम, मतलब अच्छा एक्ट नहीं मानेंगे, इनडिसिप्लिन एक्ट है, मतलब कि अनुशासन में रहना मतलब कि नहीं हंसो, तो ऐसा नहीं है। अम, इसका लाफिंग से, लाफिंग का इनडिसिप्लिन से कोई मतलब नहीं है और इसलिए ये इनडिसिप्लिन में नहीं आएगा और हम बच्चों को पनिश नहीं करेंगे। You would not pay any attention on this act of the student, ये ज-, वाला ज़्यादा सही हो जाएगा। You would warn the student not to commit such an action in the class, आप बच्चों को ऐसा डांटेंगे जैसे कि वो फिर से ऐसा ना करें। Any one of the above. तो देखिए यहाँ पे जो है लाफिंग ऐसा नहीं है कि, अ, वो कुछ गलत है, इनडिसिप्लिन है और इसलिए उन्हें पनिश किया जाए या फिर वार्न किया जाए, उन्हें पनिश नहीं करेंगे, वार्न भी नहीं करेंगे, दोनों निगेटिव हो जाता है। यहाँ पे पॉजिटिव बिहेवियर क्या होगा कि आप उस पर ध्यान ही नहीं देंगे, ठीक है, तो हमारा ए वाला सही हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है, वो है while taking the interview of student, जब हम स्टूडेंट का इंटरव्यू ले रहे होते हैं, what should be, what should the interviewer keep in mind, तो इंटरव्यूअर को माइंड में क्या रखना चाहिए। The interviewer should be conducted in, the interview should be conducted in privacy. तो इंटरव्यू तो हमेशा प्राइवेसी में ही होता है, ऐसा नहीं कि, अम, सौ लोगों को बैठा के और एक साथ हो रहा हो। तो इसलिए जब भी आप इंटरव्यू, अ, इंटरव्यूअर के मतलब ग्रुप में हैं और आप एक स्टूडेंट का इंटरव्यू ले रहे हैं तो आप इन बातों का ध्यान रखेंगे कि जो इंटरव्यू है प्राइवेसी में हो। He should try to know about the good and bad habit of the student. और जो है आपको बच्चों के जो स्टूडेंट है उनके गुड और बैड हैबिट के बारे में पता होना चाहिए। He should try to know the personal interest of the student. Interview के समय पे जो है बच्चों के पर्सनल इंटरेस्ट को भी जानना आवश्यक होता है। ऑल ऑफ द एबव। तो यहाँ पे हमारा सारा सही हो जाएगा। तो यही कह रहा है कि जब इंटरव्यू ले रहे होंगे आप स्टूडेंट का, तो what should the interviewer keep in mind. तो इंटरव्यूअर जो है अपने दिमाग में क्या रखेगा, तो ऑल ऑफ द एबव, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है 53 नंबर का, a teacher of the science is conducting a scientific experiment. एक साइंस का टीचर है, ठीक है, ए साइंस टीचर है जो कि कंडक्ट करता है साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट बिफोर स्टूडेंट। तो जब साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट जब कर रहा होता है टीचर स्टूडेंट्स के सामने, the desire result of the experiment is not obtained. तो जो डिजायर्ड रिजल्ट है, ठीक है, वो नहीं प्राप्त हुआ। In such a situation the teacher should, तो ऐसे में टीचर को क्या करना चाहिए? जब हम कोई प्रैक्टिकल कर रहे होते हैं साइंस का सभी बच्चों के साथ में, स्टूडेंट्स के साथ में, और जो हमें रिजल्ट चाहिए एक्सपेरिमेंट का वो प्राप्त नहीं होता है टीचर को, तो ऐसी स्थिति में टीचर को क्या करना चाहिए या एक टीचर के तौर पे आप क्या करेंगे? Tell his student that they should read that experiment at their home and that it would be done again the very next day. आप उनसे कहेंगे कि इस प्रैक्टिकल के बारे में जानें और अगले दिन आप लोग इस पर फिर से करेंगे। Not tell his student the experiment was not a successful and repeat it from scratch. आप इसे नहीं कहेंगे स्टूडेंट को कि यह अनसक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट है। Tell his student that experiment was not a success and that the teacher and student would together try to find out what had gone wrong in the experiment and at which stage. तो जो है कि आप जो है बच्चों से कहेंगे कि जो रिजल्ट हमें चाहिए वो नहीं मिला है, तो सक्सेसफुल नहीं रहा है, मतलब कि एक्सपेरिमेंट वाज नॉट सक्सेसफुल, और इसलिए हमें इसलिए टीचर और स्टूडेंट को मिल के साथ में फाइंड आउट करना चाहिए कि किस स्टेज पे एक्सपेरिमेंट के कुछ गलतियाँ हुई हैं। तो ओबियसली ऐसा ही करना चाहिए एक टीचर को स्टूडेंट्स के सामने। या फिर चौथा है, tell his student of the class that they should open that page of the text book where the method of experiment has been explained. या फिर आप स्टूडेंट से कहेंगे, अपने क्लास के स्टूडेंट से कहेंगे कि प्रैक्टिकल बुक की वो पेज खोले जहाँ पे कि टेक्स्ट बुक की, जहाँ पे कि एक्सपेरिमेंट मेथड दिया गया है और उसे फिर से एक्सप्लेन करेंगे। ये सब तो पार्ट हो गया, लेकिन जो मेन चीज़ है वो क्या है कि आप जो है समझेंगे कि एक्सपेरिमेंट के किस स्टेज में गलती हुई है और आप उसको जो है फिर से सही से करेंगे, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे सी वाला ज़्यादा करेक्ट हो जाएगा, बाकी सारे जो है कि यहाँ पे घर पे जाके पढ़ना तो ये पहले ही हो जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे सी वाला सबसे करेक्ट है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है during the course of an education tour what would you accept expect from the student. During the course of educational tour, जब आप एजुकेशनल टूर कर रहे होते हैं what you expect from the student, तो आप स्टूडेंट से क्या एक्सपेक्ट करते हैं, ठीक है। जब आप एजुकेशनल टूर कर रहे होते हैं तो आप स्टूडेंट से क्या एक्सपेक्ट करते हैं, ठीक है। जब आप एजुकेशनल टूर कर रहे होते हैं तो स्टूडेंट से क्या एक्सपेक्ट करते हैं। If children are keen to ask some question, अगर चिल्ड्रन कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं टीचर से, they should jot them down in their notebook, they should they should see every place and object carefully and ask a question from their teacher about them. They should uh, see very every place, ठीक है, they should see every place and object, ठीक है, and object carefully and ask a question from their teacher about that. तो during the course of an educational tour, जब एजुकेशनल टूर हो रहा होता है, what would you expect, तो आप एक स्टूडेंट से क्या आ, मतलब क्या एक्सपेक्ट करते हैं, तो आप यही एक्सपेक्ट करेंगे कि हर एक प्लेस को केयरफुली देखे, समझे और उसके बारे में क्वेश्चन पूछे अपने टीचर्स से, ठीक है। तो एजुकेशनल टूर का यही मेन मतलब मकसद होता है। They should they should see everything quietly, they should not ask any question from the teacher. तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, बच्चों को जो है क्वेश्चन पूछना चाहिए। Children should move about about with pleasure, they should also allow the teacher to move about with the pleasure. तो उन्हें खुशी खुशी घूमना चाहिए। तो ऐसा नहीं है जो एजुकेशनल टूर होते हैं उसका कोई मकसद होता है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा if children are are keen to ask some question, अगर बच्चे जो है कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं टीचर से तो उन तो उन्हें जो है नोट नोट देम, तो उन्हें वो क्वेश्चन अपने नोटबुक में नोट करना चाहिए। तो ऐसा भी नहीं है, तो यहाँ पे बी वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा करेक्ट होगा कि एजुकेशनल टूर पे जब बच्चे जाते हैं तो टीचर ये एक्सपेक्ट करता है कि स्टूडेंट को जिस एजुकेशनल टूर पे ले जाया गया है उस हर एक चीज़ को ध्यान से देखे, परखे और उसके बारे में टीचर से क्वेश्चन पूछे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है the presentation stage was deemed the most important in the five stage system are Herbart. जो प्रेजेंटेशन स्टेज है, the presentation stage was deemed the most important in the five stage system of Herbart, hence it is clear that this system, ठीक है, Give the major status to the ability of the student to assimilate knowledge, give the major status to the teacher, give the major status to the subject matter, give gives the major status to the student. तो यहाँ पे हो जाएगा gives the major status to the teacher, ठीक है। तो जो प्रेजेंटेशन स्टेजेज होते हैं was deemed the most important in five stage system of Herbart. जो प्रेजेंटेशन के स्टेजेज होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं five stage system of Herbart में, इसलिए it is clear that this system give the major status to the teacher, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमारा आंसर हो जाएगा वो होगा give the major status to the teacher. यह जो है स्टेटस मेजर स्टेटस देता है टीचर्स को, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम लोग को वीडियो को यहीं पे बंद करेंगे, बाकी आगे के जो क्वेश्चंस हैं वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।